जाती आधारित सर्वे की नीव महोदय ये जाती आधारित सर्वे का नीव एंडिये की सरकार में पड़ी है महोदय और ये मैं बता दो जो आज साथ बैठकर दोड़ बजा रहा है महोदय आद मानिय कुक्स मंत्री भीका पेचैनी भीकाई है महोदय कर दो पर फस्लिब तो पस्लिब चिए भाइब करो लो करो प्राइब करो आण परस्टाओं में भी समर्तन किया काबनेट में भी समर्तन किया इसी सदन में हम लोग बैटे थे पूरी सहमती सजताई आए उसमें भी हमने भागिरदारी किया महोदय, गरीबों के हित में हमेसा हम साथ करे हैं महोदय हर तरह की योजनाओं में भारतीय जनता पाठी पोया समर्थन करती हैं महोदय लेकिन मैं बता देना चाहता हूं महोदय कहना चाहेंगे बरे बिद्वत लोग हैं, अनुभवी भी हैं और अनुभव की किताब लेके बैठे हैं महोदय ये अनुभव की किताब रखने बाले लोग से हम कहना चाहेंगे कि विचार एइसा रखें जिस विचार लोग विचार करें लेकिन आप जो विचार रख रहे हैं आप को बढ़िए कि अगर आप अपने समय में अध्यक्ष महोदय ये जो बिद्धवत लोगों भर्माने का घुमाने का लटकाने का और ये यहां नेता प्रतिपक्ष ते जस्ति जादों जी कहते थे ये जिलेवी हैं जिलेवी के तरह घुमाते हैं और आज भी सब्दों में बहुत है मानिये मानिये नेता प्रतिपक्ष आप जो है आपका क्या पिछार है इसको कहिए जिलेवी या लटू काना अपना कहिए अपना कोट की बात कोट की बात भरम पःलाने वाला ये मामला महोद है कोट के अंदर भातिये जनका पार्टी ने पढ़ी जातिये सर्वे का फिरोब नहीं किया महोद है हम ऐसा खुल कर समर्तन किया है ये जातिय जन्गनना की बात कहे थे महोद है जातिय जन्गनना ये हम नहीं महोद है ये कॉंग्रेश के मंत्री चिंदंबरम साहभी कहे थे कि जातिय जन्गनना भारत सरकार कराती है राज सरकार का अधिकार नहीं है महोद है और ये लोग को भर अज़त रुप से बता रहे हैं लोगों का इस जातिय सर्वे में कई सिकाईते आई है महोदे कई मोगों ने घरना परदर्शन के माध्वम से भी सरकार का ध्यान आकिस्ट करना चाहा चाहे चांद्रवंशी समाज हो ठानुक समाज हो उसी समाज के सप्ता नागता